नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के वीडियो में। दोस्तों, आज ये छोटा सा वीडियो है जिसमें हम जानेंगे ब्रह्मपुत्र नदी को विभिन्न देशों में किस नाम से जाना जाता है। तो ब्रह्मपुत्र नदी जो है, ब्रह्मपुत्र नदी जो है भारत सहित जो है बांग्लादेश और निकलती है जहाँ से तिब्बत यानी चाइना से निकलती है। तिब्बत को कब्जा कर रखा है चाइना ने, तो चाइना का ही पार्ट है। तो चाइना, भारत और बांग्लादेश तीन देशों में बहती है। तो कहाँ कहाँ पे इसे किस नाम से पुकारा जाता है वो आज का हमारा वीडियो है। तो चलिए देखते हैं। ब्रह्मपुत्र नदी को चार अलग अलग नामों से जाना जाता है। पहला नाम क्या है दोस्तों? सांगपो। चीन के तिब्बत पठार पर इसे सांगपो नदी के नाम से जाना जाता है। चीन के तिब्बत पठार पर इसे सांगपो। जब ये हमारे देश में अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तब इसे दिहांग नदी कहते हैं। असम में इसे ब्रह्मपुत्र नदी और जब हमारे देश से ये बांग्लादेश में चली जाती है तो इसका नाम हो जाता है जमुना। इस प्रकार से ब्रह्मपुत्र नदी के चार अलग अलग नाम हैं। तिब्बत के पठार पर इसे सांगपो, अरुणाचल प्रदेश में दिहांग, असम में ब्रह्मपुत्र और बांग्लादेश में जमुना। तो ये एक छोटा सा वीडियो था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.